कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए जहां बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar देर से ही सही लेकिन लॉकडाउन की संभावनाओं पर गंभीरतापूर्वक विचार कर रहे हैं, इसे लेकर आज उन्होंने हाई लेवल मीटिंग भी बुलाई है। वहीं इस मुद्दे पर एनडीए में ही आपसी तकरार है। बीजेपी और वीआईपी जहां लॉकडाउन लगाने की मांग कर रहे हैं, वहीं गठबंधन में शामिल और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी लॉकडाउन लगाने के लिए बड़ी शर्त सामने रख दी है। मांझी ने ट्वीट कर कहा है कि वह एक ही शर्त पर लॉकडाउन का समर्थन करेंगे, अगर सबका बिजली पानी बिल, स्कूल कॉलेज की फीस माफ कर दी जाए, किराएदारों का किराया माफ किया जाए, बैंक लोन, ईएमआई को भी माफ कर दिया जाए। मांझी ने कहा है कि किसी को शौक नहीं होता कि जान जोखिम में डालकर बाहर जाए, लेकिन रोटी और कर्ज के कारण सब कुछ करना पड़ता है। यह बात एयर कंडीशनर में रहने वाले लोगों को समझ में नहीं आएगी। जीतन राम मांझी ने अपने इस स्टैंड से स्पष्ट कर दिया है कि वह लॉकडाउन का समर्थन नहीं कर रहे हैं। अब ऐसे में सरकार के लिए कोई भी फैसला लेना आसान नहीं है। एक तरफ बिहार महामारी की चपेट में है और दूसरी तरफ एनडीए में ही गतिरोध बढ़ता जा रहा है। गौरतलब है कि इससे पहले बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने सरकार के नाइट कर्फ्यू लगाने के फैसले पर सवाल खड़े किए थे, तो वहीं मंत्री राम सूरत राय ने कहा था कि राज्य में पूर्व लॉकडाउन लगाकर ही कोरोना संक्रमण की चेन तोड़ी जा सकती है। देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि मुख्यमंत्री Nitish kumar बिहार के हित में कोई कठोर फैसला लेते हैं या फिर अपने सहयोगियों के सामने घुटने टेक देते हैं। लाइव इंडिया के लिए पटना से अजीत के साथ अनिरुद्ध की रिपोर्ट।